अगर इस संसार में कर्मों को काटने की बात की जाए तो भगवान महाम रितंद्य की साधना का कोई जवाब ही नहीं है और वो साधना जब अद्वयत रूप से हो तो हजारों लाखों करोणों अनंत गुना उसकी शक्तियां बढ़ गई आपके जीवन में जो भी कश्ट उन कर्मों की वज़े से है, दो ही तरीके हैं या तो आप उन कश्टों को भोगो, तव वो कर्म से मुक्त हो, या भगवान पिक्रपा से उस साधना में डूप के तपस्या की अग्मिंगों से जला कर भश्तिय कर दो तो इससे आप मुक्त हो सकते हो तो ये साथना आपके जीवन के सभी कष्टों से मुक्त करने में आपके सक्षम है अजिन लोगों को लगता है कि मैं तो दो मिनेट भी नहीं बैठ सकता है मेरा मन ही एकाग्र नहीं होता मैं कैसे ध्यान करूंगा ध्यान टेक्नीक नहीं है ध्यान टेक्नीक नहीं है ध्यान एक आशिरवाद है एक ब्लेसिंग है जब तुम भाव तो करो तुम सर्णा गत्त हो शीश्वर के पति जब तुम वहां बैठोगे तुमें पते ही नहीं चलेगे कब तुम समाधी में चलेगे सरणागती जैसे ही तुम करोगे तुम देखोगे शुद्धी चालू होगे और यो सब अनुभूती की चीज है तुम्हें कोई चिंता नहीं करनी कोई परवा नहीं करनी बस तुम्हें भाव ले करके आना है कि आब मुझे अपने जीवन में उस परमेश्वर की सरण में जाना हो या मुझे अपने जीवन में इस लक्ष की और आगे बहुन है सकरात्मक होना चाहिए आप देखोगे आपको बहुत दिवन उभुतियां होंगे और परमेश्वर की इच्छा के नुसार आप पने जीवन को चला पाओं तो आप सब करने आए हो उन्नमेश्वाय हरियम सेथ मिलते हैं इस साथना में पार आप चाहिए दो के एक दो आप कर पर 12 दो प्रीक करना में